हुआ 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 जहिन दोस्तों दोस्तों आज ची वीडियो में सिखेंगे हम जानेंगे कोविन एप्लिकेशन कोविन पोर्टल पर एड किये गए मिम्बर्स की रेजिस्ट्रिशन नंबर को यदि हम चेंज करना चाहें तो कैसे करेंगे आज की वीडियो में हम वो पूरा प्रॉसेस जानेंगे दोस्तों आईए प्रॉसेस जानने से पहले यदि आप मारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे चैनल के माध्यम से वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को जूट सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसी गृत पूर्ण वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे तो यह हम लोग प्रॉसेस की तरह बढ़ते हैं सबसे पहले हम सभी जानते हैं कि कोई वी एक्टिविटी करने से पहले हमें कोविन पोर्टल पर लॉग इन करना पड़त है रेजिस्टर करना पड़ता है यदि रेजिस्टर है अल्रेडी तो साइन करना पड़ता है ठीक है तो हम करेंगे करने के बाद कैसे करेंगे यह हम सभी जानते हैं जैसे किसी भी सर्च इंजिन में कोविन को हम लोग सर्च करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा हम ल को add कि हैं और member है को हम लोगों ने अपने नंबर से एड किया तो हम लोग यह कारेंगे करेंगे login करने के बाद देखिया ऐसा कुछ इंटरफेस टिए के जितने ही इहां पे हैंगे वो सारे डिटेल्स अपि यहाँ पे दिखेंगे को आप एड़ किया होंगे मैक्सिम्पोर चार लिज तो उन चार் मेंबर का डिटेल्स आपको यहाँ पे ठीक तो हमीं करना क्या है हमें सपूस्ट मैने अपने फैमिली मेंबर का अपने मॉबाइल नंबर से हमने उनका registration कर दिया, उनका slot book कर दिया, उनका vaccination भी ले लिया, या हमने अपने number से उनका registration किया है vaccination के लिए, तो हम चाहते हैं या वो चाहते हैं कि अब आपकी number की जगह, मेरी number की जगह, उनका swim का number हो, तो हमें वो transfer करना पड़ेगा, कैसे करेंगे, देखते हैं, देखें, उसका दो वह है दो रास्ते से आप जा सकते हैं ठीक है दोनों जानना जान के रखना जाओर है जिस हमें सुबदा होगा हम उसे से कर लेंगे फ्रोस्सאל दोनों ही से मैं लिखे दिखे फ हैं लाज़ यह उसमें देखें चार option मिल रहा है, Reactionation Services, Platforms, Resources, Support, हम support पर click करेंगे, और second option है उसको हम लोग, उस पर हम लोग click करेंगे, click कर देखें कुछ ऐसा interface आ रहा है, ये पहला option ठीक है, दूसरा option क्या है, देखिए, जैसे ही आप login करेंगे, तो यह देखिए राइट हैंड साइड में आपको एक option मिलेगा raise an issue इस पर भी आप click करके उसी जगर पर जाएंगे देखिए बिल्कुर इस तरह ठीक है तो अब आप क्या करेंगे यहाँ पर देखिए आपको 5 option मिलेगा ठीक है ना यहाँ पर देखिए सबसे bottom में सबसे पाचवा नंबर जो option है transfer a member to new mobile number ठीक है आप इस पर क्या करेंगे click करेंगे click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा ठीक है इसके बाद आप क्या करेंगे देखिए member details यहाँ पर दिया हुआ है ठीक है आप जैसे यहाँ पर click करेंगे यहाँ पर जिस member का mobile number आप change करना चाहते हैं उस member का mobile sorry उस member का नाम यहाँ पर show करेंगे यहाँ आप चार member को अपने number से register कर रखे हैं उन चारो member का यहाँ पर नाम one by one करके देखिए जिस member का mobile number आपको transfer करना है जिस member के मुवाईल नम्बर आपको यहाँ पे उनके मुवाईल नम्बर को add करना है आप यहाँ पे क्या करेंगे उनका नाम यहाँ पे select करके उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए current मुवाईल नम्बर आपने अपने मुवाइल नमबर से किया है तो आपका मुवाइल नमबर यहाँ पर by default दिखेगा ठीक है उसके बाद उस member को जिस member के नाम जिस member के मुवाइल नमबर को आप change करना चाहते हैं ट्रांसफर करना चाहते हैं जिस member का नाम आप यहाँ पर select करेंगे उस member का जो नया मुवाइल नमबर होगा मतलब कि उनका जो मुवाइल नमबर होगा आप यहाँ पर पूट करेंगे ठीक है आपका current मुवाइल नमबर समझ में आया कि आपने अपने नमबर से चार मेंबर को add किया है मुवाइल नमबर से अब किसी एक member को चाहिए कि वो मेरा number वहाँ पर हो जाए तो आप easily transfer कर सकते हैं तो इस option को use करके जैसे यूज करेंगे उस member का नाम आप यहाँ पर normally select करेंगे select करने के बाद आपका mobile number से है तो आपका by default दिखे गई तो उस member का जिसको चाहिए कि उनका number हो जाए उनका number आप यहाँ पर निजो mobile number आप यहाँ पर पूट करेंगे उसके बाद इस box में चेक करेंगे उसके बाद continue पर click करते ही आपके mobile में एक message चला जाएगा और आपका जो request है वो successful submit हो जाएगा और थोड़े से processing के बाद थोड़े से समय के बाद आपका क्या होगा mobile number change हो जाएगा और जब उसके बाद आप मैंने किया रहे मैंने आपको process बताया है उसके बाद जब आप अपने process पर आने के बाद जब आप refresh करेंगे process मतलब process होने के बाद जब आप अपने login पेज पर आएंगे कोविन के जहां पर अपने login कर रखा है login पेज पर आएंगे और refresh करेंगे तो आप चार member की जगहें आपको तीन member देखेंगा क्यों क्योंकि आपने एक member को उसके number पर ट्रांसफर कर दिया है ठीक है तो यह था पूरा process यदि आप mobile number को change करना चाहते हैं तो आप बहुती आसानी से इस process को follow करके कर सकते हैं वीडियो कैसा रहा हमें comment section मिले के जोर बताइएगा और हाँ दोस्तों अभी तक यदि आपने हमारा चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें वीडियो को like करें क्योंकि ऐसे वीडियो की notification ने दिया आ time to time पाना है तो subscribe करके रखेंगे जैसे वीडियो आएगी आपको उसका notification मिल जाएगा और वीडियो के माद्दम से आप उस जहनकारी को पाजाएगे तो subscribe करना जरूरी है तो जोस्तों बस चैनल को subscribe करके रखें वीडियो को like करें share करें कमेंट करें वीडियो कैसा रहा हमें comment चैनल के जहूर बताईएगा और हाँ आपको हमारी वीडियो कैसा लगता है आप हमारी वीडियो माद्दमे को सीखते हैं कैसा लगता है हमें comment चैनल कर जहूर बताईए हमें आपके comment का इंतिजार रहेगा फिर मिलेंगे अगली गुरत्पन वीडियो के संग तब तक के थेंक यू थेंक यू वेरी मच चैनल